पाँच हज़ार पचपन सौ Screens बुक कर लेते हैं। एक तो ये मोनोपोली है, एक फिल्म और आई थी गांधी गोडसे करके, वो उसको Screens ही नहीं मिल रही है। तो जब ये आप मोनोपोलाइज कर लेते हैं कि एक सिनेपोलिस है उसमें 28 शो चल रहा है, पीवीआर सारा बुक है, आइनॉक्स सारा बुक है, एक ही शो चल रहा है, तो दर्शकों के पास कोई विकल्प नहीं होता है। ये एक अभय शुक्ला है, एक सईम इसरार है, इन दोनों का सेम है, रेटिंग सेम है, हैशटैग सेम है, शाहरुख खान डिलीवर्स अ करियर, मतलब दोनों ब्लू टिक वाले हैं। तो ये लोग अपने आप को सीरियस मानते हैं और उनकी रिव्यू में bonafide blockbuster style, swag, non stop entertainment, यही सब चल रहा है। तो ये जो है, ये ट्विटर पे कुछ लोग एक ही तरह की शब्दावली के साथ रिव्यू कर रहे थे, कहीं से मतलब दूसरी गैलेक्सी से कुछ रेडियो सिग्नल्स हमें प्राप्त हुए हैं। तो इसी में कोई एक यह भी लिख रहा था कि वहाँ से ये सिग्नल इंटरप्रेट हुआ है कि पठान जो है वहाँ पर भी Houseful चल रही है। Who the hell is watching this type of crap जो ये बनाता है शाहरुख खान या इसके जैसे लोग हैं, कौन लोग देखते हैं? तो आप पाएंगे कि ये वही मूर्ख हैं, मूर्खों की मंडली है जो अपने आप को एसआरकियंस या इस तरह के अलंकरणों से नवाजते हैं और जिनके जीवन की केवल एकमात्र उपलब्धि है। आप कौन? हम शाहरुख खान के फ़ैन हैं और हम तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने वाले। जीवन में और कुछ नहीं किया इन्होंने, जीवन में हाँ और कुछ किया है, ट्विटर पे माँ बहन की गालियाँ देते हैं ये दूसरे लोगों को जाकर। ये सब जो ये सॉफ्ट पावर और फलाना ढिमका का आया है, सॉफ्ट पावर है तो शाहरुख को नंगा क्यों करवा लेते हैं यूएस के एयरपोर्ट पे? शाहरुख कई बार रोता भी है इस बात के लिए। ये कोई सॉफ्ट पावर नहीं है, ये कम्युनिस्टों की बुलशिटरी है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है बॉलीवुड। पृथ्वीराज और ये सारी फिल्में जो फ्लॉप हुए उन सब में कोविड आया, पुष्पा में नहीं आया, कांतारा में नहीं आया था कोविड। अब पठान में वही लोगों ने कहा कि नहीं भाई किंग खान है भाई, और उस पे लोग रहे नहीं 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 मर जाएंगे लेकिन भैया पठान तो देखना है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे अनुरोध करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल दबा दें ताकि आपको हर नए वीडियो की जानकारी तुरंत ही मिलती रहे। आइए आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं पठान फिल्म की। ऐसा नहीं है कि मैंने मूवी देख ली है और आपको बोला कि आप, आप लोग मत देखिए और मैं स्वयं देख के आया हूँ। मूलतः हम बात करने जा रहे हैं कि जो प्लॉट है, जो ट्विटर पे या अन्य रिव्यूअर्स जो प्लॉट और स्टोरी की बात कर रहे हैं वो क्या है और किस तरह से Fake Earnings दिखाई जा रही है, सिनेमा हॉल्स में कितनी ऑक्यूपेंसी है, कितनी वैकेंसी है, कितने जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, वो कितना शेयर लेते हैं और किस तरह से फिल्मों को ये जो ब्रह्मास्त्र में ये तकनीक अपनाई गई थी कि ट्विटर पर एक ही तरह के रिव्यूज आ रहे हैं और एक ही तरह के स्टार्स दिए जा रहे हैं और एक ही तरह की बोली बोली जा रही है कि भाई फोर एंड हाफ स्टार है, ब्लॉकबस्टर है, क्या वीएफएक्स है, इस तरह की बात। उसके बाद हम बात करेंगे पांच तरह के रिव्यूज की। एक के आर के ने दी है, एक Komal Nahata ने दी है, जो इंडस्ट्री का आप कह सकते हैं कि लैपडॉग एक तरह से है, उसने दी है। तीसरा रिव्यू जो जिन लोगों ने देखा था, जो फैंस थे और वो निराश होकर बाहर आए हैं। चौथा जो ट्विटर पर घूम रहे हैं कई तरह के रिव्यू, और पांचवा उन लोगों के स्क्रीनशॉट्स जो बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हैं कि मतलब कुछ लोग तो पैसे मांग रहे हैं और फिर गाली गलौज पर भी उतर आए हैं। फिर हम थोड़ी सी चर्चा इस बात पर भी करेंगे, क्या वाकई बॉयकॉट से ये जो हम बहिष्कार करते हैं उसका कोई मतलब है आज के समय में, क्योंकि चाहे मोदी हो, अनुराग ठाकुर हो और बाकी लोग भी, नरोत्तम मिश्रा और ये लोग भी अब पॉजिटिवली बोल रहे हैं और अचानक से भाजपा के नेताओं के सुर बदल गए इस फिल्म को लेकर के। सबसे पहले हम फिल्म की चर्चा करेंगे कि फिल्म ये है क्या, प्लॉट क्या है, स्टोरी क्या है। स्टोरी है कि 370 हटने के बाद जो है पाकिस्तान नाराज़ हो जाता है और फिर एक परमवीर चक्र विजेता एक इंडियन आर्मी का अफसर होता है जॉन अब्राहम, वो जो है कॉन्ट्रैक्ट टेररिस्ट हो जाता है। मतलब आइडियोलॉजिकल नहीं है, आईसिस नहीं है, तालिबान नहीं है, कॉन्ट्रैक्चुअल टेररिस्ट है और वो एक रक्त बीज नाम का वायरस बनाता है और उसको किसी जहाज़ पे डालता है और वो जहाज़ जो है इंडिया में आके क्रैश करने वाला है, पूरा भारत बर्बाद हो जाएगा। इसको बचाने के लिए शाहरुख खान को बुलाया जाता है, जो सोया हुआ रहता है, जो टिपिकल आपको स्पाई थ्रिलर्स में होता है कि जेम्स बॉन्ड जो है मतलब कन्या के साथ कहीं बहामास के किसी आइलैंड पे अपना आधा बॉडी खोले हुए तैर रहा है या अकेले कहीं पे रह रहा है, उसको एक दिन फ़ोन आता है कि देश को तुम्हारी ज़रूरत है, तो वो जो है एम आई सेवन या एम आई सिक्स जो भी ज्वाइन करने के लिए जाता है। तो वही टिपिकल स्टोरी है और इसमें इसकी सहायता करती है पाकिस्तान की एक आईएसआई एजेंट। पाकिस्तान से प्रेम और हिंदुओं से घृणा या भारतीय लोगों से घृणा, और भारतीय और हिंदू जो है बॉलीवुड के लिए आजकल के संदर्भ में एक ही होता जा रहा है, वो आपको दिखेगा। मैं हूं ना फिल्म जो बनी थी उसमें भी यही था कि टेररिस्ट कौन था, राघवन करके था, राम राघव ऐसे करके, मेजर राम तो स्वयं शाहरुख खान ही था और टेररिस्ट एक हिंदू था। अब इसमें क्या होता है कि एक इंडियन आर्मी का डेकोरेटेड ऑफिसर जो है वो रोग हो जाता है और फिर वो भारत को बर्बाद करने जाता है, तो पाकिस्तान के आईएसआई की एजेंट जो दीपिका पादुकोण ने किया है रोल, वो जो है आके इसकी मदद करता है और फिर जो है देश बच जाता है। अब प्रश्न यह है कि इस तरह की फिल्मों में जो स्टोरीज होती है लगभग सिमिलर होती है। आप जेम्स बॉन्ड वाला उठा लीजिए, डबल ओ सेवन का, एम आई सीरीज़ उठा लीजिए, या जो भी इस तरह की स्पाई थ्रिलर्स होती है जिसमें दुनिया पर या उस राष्ट्र पर संकट आता है, फिर उसका एक देशभक्त अफसर रहता है जो एक आप कह सकते हैं कि मैवरिक है। मैवरिक मतलब वो अकेला चलता है, झुंड से अलग और अपने हिसाब से काम करता है। उसकी कुछ आदतें जो है पसंद नहीं आती है एजेंसी को, इसलिए वो बार-बार सस्पेंड होता है या कहीं पे वो चला जाता है खुद ही, उसको जब ज़रूरत होती है तब कॉल जाता है और वो आता है। ये टिपिकल है। इसमें अब परमवीर चक्र विजेता भारतीय सैनिक, ये आप कब करते हैं, इस तरह की कहानी आप कब चुनते हैं? जब आपके पास ऐसा कोई उदाहरण हो। मैं दावे के साथ यह कह सकता हूं कि इंडियन आर्मी का कोई भी डेकोरेटेड ऑफिसर, मतलब परमवीर चक्र तो हाईएस्ट ऑनर है, मैं बोल रहा हूं सिंपल जो A V S M, P V S M, युद्ध सेवा मेडल, इस तरह के जो मेडल होते हैं, पदक होते हैं या सम्मान होते हैं, ये भी या उसको भी हटा दो। बहुत रेयर केस में कोई ऑफिसर जो है इस तरह का काम करता है, या अभी तक ऐसे कोई उदाहरण नहीं है। उदाहरण किनका है? जो मास मैसेकर का या नरसंहारों का या टेररिस्ट एक्टिविटी का, वो आपको भी पता है, हमें भी पता है। तो जैसा कि मैं पहले बता रहा था कि इस तरह की कहानियाँ बहुत ही सिंपल होती हैं, सॉर्टेड होती हैं, उसमें कोई नयापन आपको नहीं दिखेगा। तो फिर क्या आप उस व्यक्ति को एक रैंडम इंडिविजुअल आप नहीं दिखा सकते थे? मान लेते हैं कि आपको मुस्लिम इस्लामिक टेररिस्ट नहीं दिखाना है, तो उसको क्यों आप एक पर्पस दे रहे हो ज़बरदस्ती का कि भारतीय सेना का है और परमवीर चक्र विजेता है और वो रोग चला गया है? कोई सेंस नहीं बनता। यहाँ पे आप दूसरा प्लॉट ले लेते फिर भी कहानी उतनी ही इफेक्टिव होती। आईएसआई से प्रेम तो चाहे शाहरुख खान की फिल्म हो, सलमान खान की फिल्म हो, इन सब में आपको पाकिस्तान से प्रेम जो है और अफगानिस्तान से प्रेम ये दिखता ही है। हम उसको भी एक मिनट के लिए आंख मूंद लें कि ठीक है, ऐसे ही अमन की आशा का गैंग है, ये लोग चलाएगा, लेकिन उसमें इंडियन आर्मी के अफसर को इस तरह से दिखाना मुझे लगता है कि ये धूर्तता है और बहुत ही घटिया एजेंडा है। अब आते हैं कि सिनेमा हॉल्स, हमने देखा है, मैं यहाँ पर भी कुछ फोटोज लगा रहा हूँ जिसमें एम्प्टी हैं, खाली हैं हर जगह। लेकिन दूसरी तरह ट्विटर पे क्या चल रहा है कि भाई एकदम ब्लॉकबस्टर है, हर जगह Houseful जा रही है, एस आर कियंस, एस आर के फैन क्लब, फलाना ढिमका, ये सब पूरा ट्विटर पे माहौल बनाए हुए कि गजब की न भूतो न भविष्यति टाइप की फिल्म बन गई है और अब तो मतलब संभव ही नहीं है कि ऐसी कोई फिल्म बन पाएगी फ्यूचर में, इस तरह का माहौल बनाया गया। लेकिन उसके उलट हमने यह भी देखा कि ट्विटर पर ही लोग इस तरह के भी स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं जहां आज शनिवार है, कल शुक्रवार था, वीकेंड, 26 जनवरी की छुट्टी थी। तो इन सब दिनों के आप देखेंगे तो उसमें आपको दिख जाएगा कि लोग शेयर कर रहे हैं लगातार ऐसे स्क्रीनशॉट जहां पे सिनेमा हॉल में ऑक्यूपेंसी जो है अवेलेबल है, कोई ब्लॉकबस्टर नहीं, कोई Houseful नहीं, कुछ नहीं, आप जा सकते हैं, टिकट खरीदिए और देखिए। नॉर्मली जब ग्रीन से येलो हो जाता है तो सीट्स आर फिलिंग फास्ट ऐसे करके, वो भी फुल नहीं, फुल रेड में होता है। तो ये सब भी आपको स्क्रीनशॉट्स मिलेंगे। तो पता तो यह चलता है ना कि हर जगह पर जिस तरह से ये दिखाया जा रहा है कि नहीं, चेन्नई में पता नहीं लुलु मॉल में लोगों की भीड़ थी, उसको बता रहे हैं पठान का भीड़ है। सऊदी में फुटबॉल देखने के लिए दर्शक जो है जा रहे हैं, उसको बता रहा है पठान की भीड़ है। एक जगह कोई तीसरी ही फिल्म चल रही थी, साउथ इंडियन मूवी, और उसको बता दिया कि ये पठान फिल्म एकदम ब्लॉकबस्टर, गजब के फैन है, एकदम दीवाने। नीचे एक आदमी बोलता है कि भाई मेरे एरिया, मेरी मतलब ये मेरा सिनेमा हॉल है और यहाँ पर पठान नहीं चल रही, यहाँ पर साउथ इंडियन कोई फिल्म चल रही है। इस तरह से चीज़ें। तो जब ये दिखता है तो हमें एक बात ध्यान में रखना चाहिए, कोई फिल्म जब अच्छा करती है, मान लीजिए कोई भी उदाहरण हम लेते हैं कि थ्री इडियट्स अगर अच्छा कर रही है या बाहुबली अच्छा कर रही है, मान लीजिए हिंदी वाला वर्जन जो है, तो आपको एक समानता दिखेगी सिनेमा हॉल्स के फिलिंग ऑफ सीट्स में। ऐसा नहीं होता है कि भाई उत्तर प्रदेश के कानपुर में जो है एकदम फ्लॉप जा रही फिल्म और इलाहाबाद में एकदम Houseful जा रही, नहीं, वो आपको दिखेगा 60-70% ऑक्यूपेंसी है हर जगह, वो थोड़ा सा यूनिफॉर्म दिखता है। यहाँ पे क्या दिख रहा है, पुणे का स्क्रीनशॉट आपको दिखा दिया मैंने, हैदराबाद का दिखा दिया, दिल्ली का दिखा दिया, इंदौर का दिखा दिया। इन सब में हर जगह पे शनिवार को ऑनलाइन बुकिंग का डेटा आपको दिख रहा है कि सारे के सारे ग्रीन है, ये उपलब्ध है। तो ये कहाँ से ये फिल्म सुपर डुपर हिट हो गई और कहाँ से ये, मतलब अभी एक आया था नासा या पता नहीं किसी का ट्वीट था कि कहीं से, मतलब दूसरी गैलेक्सी से कुछ रेडियो सिग्नल्स हमें प्राप्त हुए हैं। तो इसी में कोई एक यह भी लिख रहा था कि वहाँ से ये सिग्नल इंटरप्रेट हुआ है कि पठान जो है वहाँ पर भी Houseful <laughs> चल रही है। तो ये ये भी हमें देखने को मिल रहा है। एक ट्विटर यूजर है, उन्होंने लिखा कि जब भी मैं ट्विटर को रिफ्रेश करता हूँ पता चलता है पठान पठान ने 100 करोड़ और कमा लिया है। तो अभी तक जो है इनका सात लाख छियासी हज़ार करोड़ जो है पा चुके हैं। एक हमारे मित्र हैं, वो लिख रहे हैं कि संडे तक या आज शाम तक जो है पठान की अर्निंग जो है भारत की जीडीपी के बराबर हो जाएगी। तो <laughs> ये सब भी आपको दिखेगा और इससे पता चल रहा है कि माहौल क्या है। अब अर्निंग्स जो रिपोर्ट हुई है उसका कोई क्रेडिबल डेटा नहीं है।
ऐसा नहीं है कि तरन आदर्श हैं या Komal Nahata हैं या बाकी लोग हैं, जहाँ जहाँ लिख रहे हैं या कुछ वेबसाइट्स हैं जिनके स्क्रीनशॉट्स मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, वहाँ पे कहीं पे आपको दिखेगा तैंतालीस करोड़ है, कहीं अड़सठ करोड़ है, कहीं तिरपन करोड़ है, कहीं अंठावन करोड़ है। तो हर जगह देखिए एक दो करोड़ ऊपर नीचे समझ में आता है, लेकिन तैंतालीस से अड़सठ करोड़ इस तरह का डिफरेंस जो है वो समझ में नहीं आता है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ झाला तो है ही। अब एक और चीज़ होती है कि जब आप पाँच हज़ार पचपन सौ Screens बुक कर लेते हैं, एक तो ये मोनोपोली है, एक फिल्म और आई थी गांधी गोडसे करके, वो उसको Screens ही नहीं मिल रही है। तो जब ये आप मोनोपोलाइज कर लेते हैं कि एक सिनेपोलिस है उसमें अट्ठाईस शो चल रहा है, पीवीआर सारा बुक है, आइनॉक्स सारा बुक है, एक ही शो चल रहा है, तो दर्शकों के पास कोई विकल्प नहीं होता है। वैसे दर्शक जिनके पास कोई मूड बना के नहीं आए कि हमें ये मूवी देखना है, उनको अगर मूवी देखना है तो उनके पास एक ही विकल्प है और वो किसी भी शो में हर 20-20 मिनट पे, 25 मिनट पे, एक घंटे पे कहीं ना कहीं शो उपलब्ध है, उसमें जाके वो देख लेंगे। तो एक तो आप ये करते हैं कि मोनोपोलाइज करते हैं, जो कि बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो सेबी जैसी संस्थाएं हैं, कई संस्थाएं, अगर आप दूसरे क्षेत्रों में इस तरह की मोनोपोली दिखाएंगे, मान लीजिए कि भारत में पचपन सौ स्क्रीन है मल्टीप्लेक्स और सबको पीवीआर नहीं खरीद लिया, तो वो इलीगल होता है और उस पर जो है सेबी या ऐसी संस्थाएं जो भी हमारे मार्केट और मतलब बिजनेस वॉच डॉग्स होते हैं, सीसीआई है, ये सब है, वो उस पर नज़र रखती है और वो ऐसा होने नहीं देगी। वो चाहती है कि मार्केट में स्वस्थ कंपटीशन हो, प्रतियोगिता हो और बाकी प्लेयर्स भी आगे आए। तो ये लोग नॉर्मली अपने इन्फ्लुएंस से या मनी पावर से इस तरह की चीज़ें करते हैं कि पचपन सौ Screens बुक कर लिया। अब ये बुक तो कर लिया आपने, और उसमें हो सकता है कि आप स्वयं ही टिकट भी खरीद रहे हैं या जो भी आपका माध्यम टिकट खरीदने का, उसमें पैसा किसके पास जाता है? नॉर्मली मान लीजिए कि अवतार को प्रदर्शित करना है आपके थिएटर में, तो आप करार जो करेंगे डिस्ट्रीब्यूटर और जो फिल्म के मेकर्स होते हैं उनके बीच होता है कि फिफ्टी फिफ्टी कर लो या फोर्टी परसेंट आप रखो, सिक्सटी परसेंट अर्निंग हम रखेंगे, इस तरह की चीज़ होती है। लेकिन जब डिस्ट्रीब्यूटर पे आप प्रेशर डाल के सारे शो अपने मतलब के ही चलाते हैं तो उसमें डिस्ट्रीब्यूटर हमेशा अपना शेयर अधिक लेता है, हो सकता है साठ परसेंट ले पचास की जगह। तो इसमें भी प्रोड्यूसर्स को या फिल्म मेकर को, जो भी निर्माता है इसको, उसको उतना लाभ नहीं होता जितना होना चाहिए था। उसके बाद फिर जीएसटी आ जाता है, एंटरटेनमेंट टैक्स होता है। तो ये सब आप मिला के देखेंगे तो एक तरह से जो ये ग्रॉस और नेट का ये जो चल रहा है खेला, उसमें आपको गेम समझ में आ जाएगा कि किस तरह से अर्निंग्स को मैनेज किया जाता है। अब हम आते हैं reviews के ऊपर। सबसे पहले मैं के आर के के रिव्यू की बात करूंगा। के आर के भले ही क्रिंज वर्दी आदमी है जो भी है, लेकिन फिल्म की रिव्यू मैं आज भी के आर के की रिव्यू और Komal Nahata की रिव्यू मुझे देखनी हो, जो दोनों मैंने देखी है दुर्भाग्य से, तो के आर के का रिव्यू अधिक टेक्निकल होता है। वो फिल्म के सारे एस्पेक्ट्स पे बात करता है और वो बताता है उदाहरण दे करके कि अगर मैं बैकग्राउंड स्कोर की बात कर रहा हूँ तो मैं बताऊंगा कि किस सीन में किस तरह का साउंड आया था जिससे रोंगटे खड़े हो गए या सूदिंग था और वो कॉम्प्लीमेंट कर रहा था ऑन स्क्रीन विजुअल्स को। वो बताता है कि म्यूज़िक अगर कोई गाना है वो किस तरह से फिल्माया गया, क्या स्केल है, कोरियोग्राफी कैसी है, कौन से मूव्स जो है अच्छे लगे। Komal Nahata है फैंटाब्युलस, ऑसम, मैं सबके क्लिप्स अभी शेयर करूंगा। लेकिन के आर के भी जो अभी तक ब्रह्मास्त्र के समय उनके साथ एक कांड हो गया, उनको जेल में डलवा दिया गया था और ब्रह्मास्त्र जब तक चलकर उतर नहीं गए एक तरह से तब तक वो बाहर नहीं आ पाया, क्योंकि के आर के का क्या हो गया था कि लगातार वो एक लग रहा था किसी एजेंडे के तहत वो कार्य कर रहा है और हर फिल्म की बहुत ही ब्रूटल रिव्यू कर रहा था। और कई मायनों में मैं बोल रहा हूँ कि वो जो कर रहा था वो सटीक था, सत्य भी था। वो फिल्म के घटियापने पे, फिल्म की घिसी पिटी स्टोरीज़ के ऊपर, फिल्म के चुराए हुए म्यूजिक के ऊपर, फिल्म में फेक वीएफएक्स या घटिया वीएफएक्स, इस सब पे अपनी टिप्पणी करता था, तो वो बहुत लोगों को पसंद नहीं आ रही थी। अब आप के आर के का रिव्यू 10 मिनट का था तो उसको मैंने 2 मिनट में कंसाइज करके क्लिप बनाए हैं। मैं चाहूँगा कि यहाँ पर मैं के आर के का एक क्लिप लगा देता हूँ, वो आप भी मेरे साथ देखें और उसके बाद फिर इस पर हम चर्चा करेंगे।
मेरे भाई इसमें कहानी बिल्कुल नहीं है, कहानी जीरो परसेंट है।
हम्म, हम्म।
एसआरके और दीपिका अलग-अलग देशों में जैसे कि अफगानिस्तान, दुबई, फ्रांस, रशिया वगैरह जाते हैं और जॉन अब्राहम के साथ लड़ते हैं। तो इस कहानी के सर पैर तो है ही नहीं। और फर्स्ट हाफ में वो बहुत बड़े-बड़े एक्शन सीन्स भी हैं जो दुनिया भर की बड़ी-बड़ी फिल्मों से उठाकर कॉपी किए गए हैं। सेकंड हाफ में वायरस है, वैक्सीन है, डॉक्टर्स हैं और बहुत सारा ज्ञान भी बांटा गया है। फिल्म की पटकथा की बात करूं तो भाई साहब जब कथा नहीं है तो पटकथा कहां से आएगी? तो कुछ दृश्यों की बात करना बहुत जरूरी है। भाई साहब एसआरके को पता चलता है कि दुश्मन ने मिसाइल छोड़ दिया है और उस मिसाइल का निशाना एसआरके का मोबाइल फोन है। भाई साहब कसम से एसआरके उस मिसाइल को आते हुए देखता है जैसे पटाखा जहाज, और उस पर अपना मोबाइल फोन फेंक कर मारता है और भाई साहब मिसाइल जो है तहस नहस हो जाता है और किसी का बाल तक बांका नहीं होता। अरे भाई साहब, कहने का मतलब यह है कि इस फिल्म में ऐसे दृश्यों की भरमार है जिनके सर पर बिल्कुल नहीं है।
तो आपने देखा कि के आर के ने किस तरह से इसके स्टोरी और एक्शन पे बोला है कि एक तो एक्शन जो भी है इसका, ये पूरा का पूरा कॉपी किया हुआ है, मतलब कोई ओरिजिनलिटी नहीं है, जैसा कि बॉलीवुड की फिल्मों में आमतौर पर होता है कि एक एक एक्शन, मतलब ऐसे ऐसे ट्विटर के हैंडल है जो दिखाते हैं कि पूरा का पूरा सीक्वेंस, जैसे अगर परंपरा प्रतिष्ठा अनुशासन वाली फिल्म जो मोहब्बतें थी, जिस तरह से शाहरुख खान मोहब्बतें में बात कर रहा है, उसी तरह से डेड पोएट सोसाइटी में आपको रॉबिन विलियम्स बात करते हुए दिख जाएंगे पूरा का पूरा। तो ओरिजिनलिटी के नाम पे ना तो यशराज फिल्म्स के पास कुछ, पास कुछ है, ना ही ये जो डायरेक्टर हैं, और इन डायरेक्टर्स का किसी को नाम तक नहीं पता होता है। मतलब ऐसा कोई ब्लॉकबस्टर दिया हो जो एक्चुअल में फिल्म मेकिंग में, मतलब उसके स्टूडेंट्स जो भी होते हैं फिल्म मेकिंग के पढ़ने वाले, उनको याद रहे कि नहीं ये सीन उसने अच्छा मतलब सोचा था, इसकी कंपोजिशन ऐसी है, इसने ये सीन अच्छा लिखा है। तो पूरा घालमेल जो है, खूब सारा बिना काम का वीएफएक्स की, हाँ, हेलीकॉप्टर जो है वो वो गोदाम के भीतर में उड़ रहा है, प्लेन गिर रहा है कहीं पे जाके पुल पे, इस तरह के घटिया वीएफएक्स। और फिर शाहरुख खान का ये दीपिका की स्पैगेटी जो उसने पहन रखी है, आप देखिए कि बॉडी और चेहरे में कोई प्रोपोर्शन है नहीं। और बोलता भी है के आर के कि 80% ऑफ टाइम जो है बॉडी डबल या डुप्लीकेट के ऊपर ये फिल्म शूट की गई है, और सिर्फ वही डीप फेक एक टेक्नोलॉजी होती है कि चेहरा लगा दिया गया है और उसके बाद क्लोजअप या बाकी के सीन ही जो है वो शाहरुख के ऊपर फिल्माया गया। मैं नहीं जानता कि इसमें 80-20 वाला डेटा के आर के कहाँ से ले गया, चाहे चाहे दीपिका के बारे में बोल रहा है या शाहरुख के बारे में बोल रहा है। नॉर्मली स्टंट डबल होते हैं, अगर एक्शन सीक्वेंसेस अधिक हैं तो वही लोग करते हैं, तो मान लेते हैं कि उसमें।
मार है जिनके सर पर बिल्कुल नहीं है। तकरीबन 70 परसेंट फिल्म को स्टूडियो में बैठकर वीएफएक्स से बनाया गया है। सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन के बारे में क्या कहूं, वो ऐसी फिल्म बनाते हैं कि उनको कुछ करना ही नहीं होता। एक्चुअली पूरी फिल्म एक्शन फिल्म है, तो जाहिर सी बात है जो एक्शन डायरेक्टर है पूरा काम उसी का था, उसी ने किया है। वैसे भी 80 परसेंट फिल्म तो दीपिका की डुप्लीकेट नहीं शूट की है, सिर्फ 20 परसेंट फिल्म ही दीपिका ने रियल में शूट की है। एस आर के एकदम हैंडसम हंक लग रहा है और अट्ठावन साल की उम्र में जब एस आर के ने अपने आप को पर्दे पर ऐसे देखा होगा तो भाई साहब एस आर के का दिल खुश हो गया होगा कि वाह देखो ये लौंडा है एस आर के। 80 परसेंट फिल्म एस आर के के डुप्लीकेट ने शूट की है और बाकी 20 परसेंट एस आर के ने खुद की है। ये मसाला फिल्म नहीं है बल्कि महा मसाला फिल्म है। ये एक ऐसी फिल्म है जिसको देखने के लिए आपको दिमाग को घर पर छोड़कर जाना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं इस फिल्म को देता हूं 2.5 स्टार्स और मेरी बिजनेस रेटिंग रहेगी 5, क्योंकि मैं समझता हूं कि ये फिल्म 200 से 300 करोड़ का बिजनेस जरूर करेगी।
अब देखिए यहाँ पे डायरेक्शन और बाकी जो एक्टिंग और बाकी चीज़ की बात की यहाँ पे के आर के ने। डायरेक्शन के नाम पे वही वो बोल रहा है कि लिखने वाला भी स्वयं सिद्धार्थ आनंद ही है और उसने डायरेक्शन भी दिया है, लेकिन डायरेक्शन के नाम पे चूँकि फिल्म में सिर्फ एक्शन ही एक्शन है तो एक्शन डायरेक्टर का ज़्यादा रोल है और इसका कुछ नहीं है। और इसका विज़न वही है, तीन लाइन का प्लॉट इसने लिया है कि इंडियन आर्मी का अफसर है, परमवीर चक्र विजेता है, रोग हो जाता है, भारत पे अटैक करने की साजिश करता है, पाकिस्तानी आईएसआई जो है पठान की मदद करते हैं और फिर वो भारत को उससे बचाते हैं। तो डायरेक्शन में यही दिख रहा है कि इसका विजन है क्या। विजन वही है कि तीन लाइन की स्टोरी सोची गई कि इंडियन आर्मी का अफसर है, रोग हो जाता है, फिर रॉ के एजेंट पठान को बुलाया जाता है, पठान की मदद जो है दीपिका करती है ताकि वायरस को फैलने से रोका जा सके और वो जाके अंतिम टाइम में डीएक्टिवेट कर देते हैं और बचा लेते हैं। और इस बीच में इधर से कॉपी, मार्वल वालों की कॉपी, एमआई वालों की कॉपी, जेम्स बॉन्ड वालों की कॉपी करके घाल मेल करके कुछ बना दिया गया। तो ये है के आर के का रिव्यू। इसके बाद जो रिव्यू था कोमल नाहटा का, मैंने पहले नहीं देखा था कि ये आदमी किस तरह की समीक्षा करता है। जब मैं देखने बैठा, मुझे नॉर्मली देखिए कोमल नाहटा का जी ई टी सी या जो भी एक चैनल है उस पर आता रहता था, तो मैं इंटरव्यूज़ नॉर्मली रैंडमली कभी कभार देखा है उसका। और फिर ये लोग जो है ट्विटर पे बताते हैं किस फिल्म ने कितनी कमाई कर ली। ये तो मुझे पता है कि ये लोग उसी मतलब आर्मी से हैं जिसमें हर एक आदमी को या तो पैसा दिया गया या जो भी कहा गया कि भाई शाहरुख भाई की इज्जत दाव पे है और आपको जो है एकदम आके बवाल काट देना, तो उसी ग्रुप में से आते हैं। अब कोमल नाहटा का जो रिव्यू है वो इस बात पर फोकस्ड है कि चूंकि इसका इतना ज़्यादा बॉयकॉट हुआ था इसलिए मैं ऐसी रिव्यू कर दूंगा कि मैं इसे बता दूंगा वही न भूतो न भविष्यति। एक्चुअल में मतलब आप देखिए कि हमारे पास फिल्में बाहुबली है या आमिर खान की फिल्में जो हजार हजार करोड़ का बिजनेस कर चुकी हैं, इंडिया के भीतर पाँच पाँच सौ करोड़ का बिजनेस करने वाली फिल्में हैं, साउथ इंडियन फिल्में भी हैं, हिंदी फिल्में भी, लेकिन ये फिल्म जो एक्सपेक्टेड है कि 200 से 300 करोड़, मतलब वो भी इनके फेक डेटा के साथ बिजनेस करेगी, उसको ये बता रहा है कि संभव है कि यह film best Bollywood film ever बन जाए अर्निंग्स के हिसाब से। तो आप समझ सकते हैं कि या तो इसका गणित बिगड़ा हुआ है या फिर इसने किसी पदार्थ का सेवन किया हुआ। तो इसके रिव्यू के पहले हाफ में सबसे ज़्यादा है तमाचा। आप सुनिए, ये मतलब लगातार एक ही बात को कितनी बार कोमल नाहटा जो है रिपीट करता है। सुनिए, तमाचा तमाचा तमाचा, ये सुनिए,
पठान उनके मुंह पर एक करारा तमाचा है।
एक तमाचा है,
Pathaan comes as a slap on their faces.
slap, ठीक है, पर्यायवाची शब्द बता रहे हैं,
उनके चेहरे पर पठान एक बहुत जोर का थप्पड़ है।
थप्पड़ है, तमाचा स्लैप थप्पड़।
Pathaan is a tight slap on their faces.
अब Tight slap इस पे आया है,
Pathaan hit नहीं है।
और ना ही पठान सुपरहिट है।
बहुत सही।
पठान एक ब्लॉकबस्टर है।
माला लेके
कहानी में हाँ नवीनता ना हो, लेकिन स्क्रीन प्ले इतना फास्ट पेस्ड है कि आपको सोचने का मौका नहीं देता है।
मौका ही नहीं मिलेगा।
कई सीन्स हैं जिनमें डेफिनिंग अप्लॉज मिलता है।
हाँ ये वर्ड पे गौर कीजिएगा, डेफनिंग पे,
जी हाँ, डेफिनिंग अप्लॉज, जो सीटियां और जो तालियां पड़ती है, डेफिनिंग, डेफिनिंग एब्सोल्युटली।
डेफनिंग,
आप कई डायलॉग समझ ही नहीं पाते हैं बिकॉज सुन ही नहीं पाएंगे। डेफिनिंग राउंड ऑफ अप्लॉज, लगातार सीटियां और तालियां बजती जाएगी।
बस।
इतनी सीटियां, इतनी तालियां कि आप एक्चुअली वंडर करेंगे कि सिनेमा में क्या भूकंप आ रहा है कि क्या हो रहा है, कि आपको थोड़ा डर लगने लगता है कि कहीं अर्थक्वेक नहीं आ जाए।
भूकंप आ गया। राहुल गांधी से भी भूकंप आता था यहाँ पे, नहीं।
डायलॉग्स मजेदार है,
तो कोमल नाहटा जी का ये भी आठ, साढ़े आठ मिनट का इनका था, तो उसमें से काट के मैंने दो मिनट बीस सेकेंड निकाले, जिसमें मूलतः दो हाफ आप कह सकते हैं। पहले हाफ में है थप्पड़ कितने लोगों को पड़ा है, सबको, मतलब जो बॉलीवुड को बोल रहे थे कि बर्बाद हो गया उसको थप्पड़ पड़ा है। उसके बाद फिर बॉयकॉट गैंग को टाइट स्लैप पड़ा है, एकदम इंटेंसिटी इसके मुँह से लग रहा था कि इसका कुछ पर्सनल बॉयकॉट गैंग वालों ने, मतलब होता है ना घर से कोई किताब चुरा के भाग गया या इस तरह की इनके घर में रखी हुई चीज़ तो कुछ चुरा के भाग गया, तो पर्सनल। उसके बाद फिर इन्होंने स्लैप वर्ड बोला, फिर तमाचा बोला है। तो पर्यायवाची शब्द जिनको सीखना है वो कोमल नाहटा जी की ये देख सकते हैं। और फिर उसके बाद बड़ाई करते करते कि भाई ऐसा नाच हो रहा था कि सिनेमा हॉल में लगा कि अब तो अर्थक्वेक आ गया, मतलब भूकंप आ गया। और इस शब्द का प्रयोग उन्होंने तीन चार बार किया है रिव्यू में। एक और शब्द डेफनिंग का कि एकदम इतना ज़्यादा शोर हो रहा था कुछ सुनाई ही नहीं पड़ रहा है और कोई डायलॉग आप सुन नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा सीटी बज रही। मतलब इनके रिव्यू का पूरा फोकस इस बात पे था कि आप डायलॉग सुन ही नहीं पा रहे हैं, डायलॉग के बारे में क्या बोलेंगे। फिल्म में कोई कथा जो है नवीन नहीं है, न्यू नहीं है, फिर भी बड़ाई किए जा रहे हैं कि आगे बोलते हैं गजब की कहानी है और इतना फास्ट पेस है कि आपको कुछ समझ ही में नहीं, मतलब आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, आप डायलॉग सुन नहीं सकते हैं। और बाकी हर जगह पे मैं चाहूँगा कि सेकेंड हाफ जो है इनका रिव्यू का वो आप देखें।
उनके डांस तो लाजवाब है ही।
मज़ेदार, लाजवाब है,
शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण दोनों इंटरनेशनल स्टार्स लगे हैं इस फिल्म में। Then there is John Abraham, wow what a performance, terrific as Jim, के मजा आ जाता है।
वाह। विशेषणों पर ध्यान दीजिएगा।
एक साथ स्क्रीन पर आते हैं तो ऐसा भूकंप, ऐसा भूचाल आ जाता है, क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने फिल्म को नरेट किया है, wow it's phenomenal. His direction is absolutely wonderful, full marks to his direction. और खासकर जब सैफरन बिकिनी पहनकर दीपिका पादुकोण स्क्रीन पर आती है, उन सीन्स पर ऐसी सीटी और तालियां बजती है कि there is absolute chaos in the cinemas.
हम्म, हम्म, हम्म। ऑर्गेज्म मिल रहा है नाहटा जी को।
दोनों की कोरियोग्राफी लाजवाब है। Background music is fabulous, fantabulous, impactful, effective. Action scenes की choreography is so outstanding that जितनी तारीफ करे उतनी कम है।
हम्म हम्म।
Production designing by Rajat Poddar is fabulous and Arif Sheikh की एडिटिंग लाजवाब। तो ओवरऑल जैसा मैंने कहा, Pathaan is not just a hit, not just a super hit, not just a blockbuster, it's a super duper blockbuster, one of the biggest Hindi hits ever.
यहां पर ये बोल रहे हैं कि भाई लाजवाब है, फैंटेबुलस है, ऑसम है, लाजवाब है, गजब का है, फैबुलस है, एप्ट है, मतलब जितने विशेषण होते हैं वही एक ही तरह के शब्दों को लगातार इन्होंने वहां से उठाया है और उसको एक के बाद एक करके रखा है। इसमें कहीं पर यह नहीं बताया कि भाई बैकग्राउंड स्कोर की बात कर रहे हो तो कहाँ पे अच्छा है, एक्शन सीक्वेंस की बात कर रहे हैं तो कहाँ पे अच्छा है, एक्टिंग की बात कर रहे हो तो कहाँ पे अच्छी है, वो कोरियोग्राफी की बात कर रहे हो तो कौन से ऐसे मूव्स हैं जो अच्छे हैं। आप मूलतः समीक्षा करने बैठे हैं तो आठ मिनट में आप समीक्षा नहीं कर सकते। वैसे करने वाले करते हैं, समीक्षा नहीं प्रतिक्रिया देते हैं, उसको आप रिव्यू नहीं कर सकते। लोग वन मिनट रिव्यू देते हैं, लोग ट्विटर पे रिव्यू देते हैं, लोग वन वर्ड रिव्यू देते हैं। रिव्यू मतलब होता है समीक्षा, उसको देखो, उसकी समालोचना करो, उसमें अच्छा क्या है, बुरा क्या है, फिल्म मेकिंग के कितने एस्पेक्ट होते हैं उस पर आप चर्चा करते हैं। फिल्म मेकिंग में क्या-क्या होता है, परफॉर्मेंसेज होती है, अदाकारी, उसके बाद निर्देशन, डायरेक्शन होता है। एक्शन फिल्म है तो एक्शन कोरियोग्राफी आएगी, सिनेमेटोग्राफी आएगी कि किस तरह से फिल्माया गया, किस तरह के सीन के कंपोजिशन है। उसके बाद डांस है तो डांस डायरेक्शन आता है या कोरियोग्राफी आती है। उसके बाद डांस चूंकि अपने आप में एक इवेंट होता है, फिल्म के अंदर एक होता है, तो उसका पूरा कहाँ पे सेटअप हुआ है, किस तरह के सेटअप में फिल्म आया गया, उस पर चर्चा होती है। बैकग्राउंड म्यूजिक होता है कि फिल्म को जो विजुअल्स चल रहे हैं उसको कितना बैकग्राउंड म्यूजिक जो है एब्सेंस ऑफ डायलॉग में कितना कॉम्प्लीमेंट करता है, कितना मूड को एनहांस कर रहा है, बढ़ा रहा है। उसके बाद आता है म्यूजिक। अगर फिल्म में गाने हैं या उस तरह के आप कह सकते हैं कि पोएटिक संवाद है, उस तरह वहाँ पर म्यूजिक किस तरह से आता है, इतनी चीज़ें होती हैं फिल्म मेकिंग में, तब जाकर एक फिल्म की समीक्षा होती है। जब फिर लेखन हो गया, कथा हो गई, पटकथा हो गई, संवाद हो गए, ये सारी मतलब आप सोचिए कि फिल्म फेयर वाले या बाकी लोग कितने कैटेगरीज में अवार्ड देते हैं।
तो उतने कैटेगरी पे कम से कम 80 परसेंट सत्तर परसेंट कैटेगरी पे तो बोलोगे, कितने लोग बोलते हैं उन सब चीज़ों पे। तो वही यहाँ पे Komal Nahata है कि उसने कैटेगरी पे तो बोला है, लेकिन खाली ये बोला है एक्शन कोरियोग्राफी ऑसम, एडिटिंग तो गजब की है, नाचा गजब का है, बैकग्राउंड स्कोर धुआंधार है। बस इस तरह से इन्होंने मैनेज किया और तब पता चल जाता है कि वास्तव में ये लोग फिल्म की रिव्यू नहीं दे रहे हैं। ये लोग फिल्म की रिव्यू देने की जगह इनके पास जो एक टूल किट आया है वही टूल किट एक तरह से एक्टिवेट हुआ और उसी को ये लोग जो है पुश करते जा रहे हैं। अब ट्विटर पे जो reviews आए हैं वो मैं यहाँ पे डालूंगा, कुछ शब्द उठाएंगे, आप देखेंगे कि सेम रेटिंग दे रहे हैं साढ़े चार स्टार का, शब्दावली सेम है, क्या है, style, swag, non stop entertainment. ये लगातार आपको एक के बाद एक रिव्यूअर जो है उनके पास दिख जाएगी। और उसके साथ ही जो भी अपने आप को रिव्यूअर बोल रहे हैं या ट्विटर पे अपने बायो वायो में लिखे हुए हैं कि नहीं हम तो भैया फिल्म की रिव्यू करते हैं, आप देखें कि एक अभय शुक्ला है, एक सईम इसरार है, इन दोनों का सेम है, रेटिंग सेम है, हैशटैग सेम है, Shahrukh Khan delivers a career, मतलब दोनों ब्लू टिक वाले हैं। तो ये लोग अपने आप को सीरियस मानते हैं और उनकी रिव्यू में bonafide blockbuster style, swag, non stop entertainment, यही सब चल रहा है। तो ये जो है ये ट्विटर पे कुछ लोग एक ही तरह की शब्दावली के साथ रिव्यू कर रहे थे और हर जगह पे साढ़े चार या पाँच स्टार है और हर एक एक्टर जो भी फिल्म इंडस्ट्री का है वो एक ही भाषा में बोल रहा है। फिल्म देखी नहीं है, बहुत लोगों ने इनमें से फिल्म नहीं देखी है, लेकिन लिखे जा रहे हैं भाई शाहरुख खान की वापसी मतलब गजब की है, कहाँ से आया, फाड़ दिया है, चीर दिया है, पता नहीं जो भी इनका है, तो उस तरह से बोल रहे हैं। तो दिखता है कि ये बॉलीवुड को लग गया है कि ये हमारे सम्मान का प्रश्न है। अब इसी कारण से अपनी इज्जत जो भी बची खुची हुई है उसको बचाने के लिए हर नंगा जो है उतर आया अपनी छाती पर लिख के पठान वापस आ गया है, पठान वापस आ गया, पठान ब्लॉकबस्टर है, वही हमें देखने को मिलता है। एक भी ब्लॉकबस्टर रिव्यू जो भी लोग लिख रहे हैं वो किसी भी technical grounds of film making जो मैंने आपको आठ दस चीज़ें गिनाई हैं उस पर कहीं पे भी कुछ आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ पूरा फोकस है बॉयकॉट गैंग को तमाचा पड़ गया है और बॉलीवुड एकदम रिवाइव हो जाएगा इसके कारण। मतलब अब ये लोग जो पिछली फिल्मों में बोल रहे थे कि नहीं कोविड के कारण लोग आ नहीं रहे, वो सब अचानक से एक महीने के अंदर पिछली फिल्में जो फ्लॉप हुई हैं, जो बड़ी बड़ी फिल्में थी जिसको बोल रहे थे कि नहीं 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 बॉयकॉट गैंग का इसका तो असर नहीं पड़ता, ये कोविड के कारण। अचानक से, जबकि कोविड भारत में पिछले तेरह महीने से नहीं है, लोग आ जा रहे हैं, सब कुछ सारे मार्केट्स ओपन है, सिनेमा हॉल्स फुल ऑक्यूपेंसी, मतलब ऐसा नहीं है कि 50 परसेंट पे या 25 परसेंट पे सोशल डिस्टेंसिंग के प्रोटोकॉल फॉलो हो रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ स्मूथली चल रहा है। फिर भी इनका जब फ्लॉप हो रहा था तो बोल रहे थे कि नहीं इसमें बायकॉट वालों को कुछ नहीं है जी, ये तो लोग आ नहीं रहे। तो अचानक से जनवरी में 25 जनवरी को मतलब बोला कि नहीं भाई पठान आ रही है, कोविड गया अपनी, समझ गए होंगे आप, तो कोविड गया अपनी वो कराने, चलो भैया पठान देखेंगे, मतलब जान पे खेल के लोग शाहरुख खान वापसी कर रहा है भाई, आठ साल से सारी फिल्में उसकी फ्लॉप हो रही हैं, शाहरुख आ रहा है यार, हमें क्या अपनी जान नहीं दे देनी चाहिए, शाहरुख की वापसी हो रही है। तो लोग जान देने के लिए तैयार हैं जो कल तक कोविड से बचने के लिए आ ही नहीं रहे थे सिनेमा, मतलब सेलेक्टिव देखते थे कि कोविड जो है, कश्मीर फाइल्स देखोगे कोविड नहीं होगा, ठीक है, बीच में ब्रह्मास्त्रा में हम फर्जी ही बोलेंगे कि इतना छः सात लाख करोड़ जो है अर्निंग हो गई, उसमें भी कोविड नहीं आया। लाल सिंह चड्ढा में कोविड आ गया, रक्षाबंधन में कोविड आ जाता है, फिर जो बाकी इन लोगों की फिल्में थे कुछ कुछ जो बुरी तरह से पृथ्वीराज और ये सारी फिल्में जो फ्लॉप हुए उन सब में कोविड आया, पुष्पा में नहीं आया, कांतारा में नहीं आया था कोविड। अब पठान में वही लोगों ने कहा कि नहीं भाई किंग खान है भाई, किंग खान मतलब हकला रहा है साला कितने साल से, एक तरह की सड़ी हुई एक्टिंग, मतलब पात्र को चरित्र को नहीं जी रहा है शाहरुख खान, शाहरुख खान शाहरुख खान को जी रहा है एक ही तरह से, मतलब चेन्नई एक्सप्रेस उठा लो, रईस उठा लो, सब में एक ही काम इसको करना है। और उस पे लोग रहे नहीं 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 मर जाएंगे लेकिन भैया पठान तो देखना है। ये सारा चल रहा था। उसके बाद भी क्या स्थिति है वो हमको आपको सबको दिख रहा है। और कुछ पब्लिक रिव्यूज मैं उसके स्क्रीनशॉट्स जो है वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। एक ये है जो एक मित्र वार्तालाप कर रहे हैं कि देख ली पठान, तो बेचारा सैड इमोजी दे रहा है कि नहीं भैया आप सही कहे थे। तो आदमी हंसता है, बोलता है कि बुरी थी, बोलता है कि बहुत बुरी, फैन से भी बुरी, हम सब एस आर के फैंस गए थे देखने, सब रो के वापस आए। एक ये रिव्यू है। एक ये है, इसमें थोड़ा सा अश्लील हो जा रहा है नायक <laughs> जो भी इसमें चैट कर रहा है, बोल रहा है देख ली रिव्यू दे दे फटाफट, मतलब जो मित्र गया था देखने तो बोलता है ठीक ठाक है भाई, तो बोल रहा है अबे सही से बता, ट्विटर पे भी डालना है मुझे। तो बोल रहा है डायरेक्टर के माँ की जो भी है और बोल मेरा पैसा वापस दे। <laughs> तो ये वार्तालाप हो रहा है। तो ये सब चूंकि अंदर के मतलब व्हाट्सएप के मित्रों के बीच के एक्सचेंज है, तो आप मान सकते हैं कि ये कितना एक तरह से रियल टाइप का एक्सचेंज रहा होगा। एक ये है रवि जी जो है, उनका है कि वो बोल रहे हैं कि कांतारा ने 300 करोड़ का बिजनेस किया, 16 करोड़ का बजट था। Pathaan is a good 250 crore budget movie, मतलब 200, और पीआर मशीनरी इसके पीछे इतनी लगा दी गई है। मैंने देखी है फिल्म और ऑडियंस को उनके समय और पैसे दोनों के लिए कंपनसेट किया जाना चाहिए। तो इस तरह के भी जो है reviews आ रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि क्या बॉयकॉट जो होता है वो मतलब does it make any sense, क्या ऐसा कुछ होता है? मुझे लगता है कि होता है और उसका इम्पैक्ट जो है वो विजिबल है। नहीं तो जलालुद्दीन रूमी के ऊपर बन रही फिल्म ब्रह्मास्त्र नहीं हो जाती। अगर इम्पैक्ट नहीं होता तो शाहरुख खान की वापसी के लिए देशभक्ति के नैरेटिव का उसका थीम नहीं चुना जाता। और आप देखें कि बहुत सारे लोग अचानक से देशभक्ति वाले मोड में आ गए हैं, या फिर वो आउट एंड आउट मतलब बयान देने से बच रहे हैं, या फिर झंडे को सैल्यूट करते हुए आपको दिख जाएंगे, झंडा फहराते दिखेंगे, अपने आप को देशभक्त और कि नहीं मैं तो बहुत पीस लविंग क्रिएचर हूँ ये करते दिख जाएंगे। तो ये बताता है कि ये जो टोन में चेंज आया है वो वस्तुतः बॉयकॉट गैंग, अगर गैंग कहना चाह रहे हैं तो उसका ही प्रभाव है कि धीरे धीरे ये लोग, हाँ भीतर से नहीं सुधरे होंगे, लेकिन इनका बिजनेस अब इम्पैक्ट हो रहा है, तो इसका मतलब है कि वो अब इस बात को स्वीकार रहे हैं कि there are people who just don't want to watch the movies that we guys are making. तो उस तरह से भी आपको दिखेगा। अब क्या है कि लगातार ये लोग भले मोदी बोल लें, उनके मंत्री बोल लें, इस सब पे ये लोग रुकने वाले नहीं हैं। जिन लोगों ने बहिष्कार करने का आरंभ किया, मतलब मैं किसी ग्रुप या गैंग की बात नहीं कर रहा हूँ, आम आदमी की बात कर रहा हूँ जो उब चुका है इस तरह के नैरेटिव से। तो वो अब लगातार, भले सुनील शेट्टी जो है योगी जी से बोल रहा है कि आप अगर बोल देंगे तो हो जाएगा, मोदी जी के बारे में भी आया था, अब सच था कि झूठ कि उन्होंने बोला कि बिना काम का नेताओं को जो है अननेसेसरी टिप्पणी करने से बचना चाहिए। फिर अनुराग ठाकुर का ट्वीट आया है कि बॉलीवुड सॉफ्ट पावर है और हमें जो है बिना देखे जाने जो है उसमें कूदना नहीं चाहिए, उसका विरोध नहीं करना चाहिए। तो वो इनडायरेक्टली जो है वो पठान का जो बायकॉट चल रहा था उसी के ऊपर बोल रहे हैं। तो हो सकता है, संभव है कि भाजपा में ऊपर से कोई डिक्टेट आया हो कि आपको इस तरह के चीज़ों को अब जो है इस सेंटिमेंट को नीचे दबाना है और इसको प्ले अप नहीं करना है। आप जो फ्रंट फुट पे खेल रहे थे तो उसको जो है थोड़ा सा आ, आ, कम कीजिए। अब एक चीज़ है कि लगातार ये लोग बॉयकॉट गैंग करके उसको नकार के लंबे समय तक ऐसे नहीं कर सकते कि फर्जी डेटा दे के अपना चेहरा बचा रहे के सम्मान बचाए घूम रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। अब बात यह हो गई है कि कब तक आप पुश करो, कब तक, कितने फिल्म मेकर्स हैं जो 5000 स्क्रीन बुक करके और फर्जी डेटा देके और ट्विटर पे और बाकी सेलेब्स को या फिर जो भी रिव्यूअर्स हो उनको पीआर एजेंसी उनको पैसे खिला खिला करके खरीदती रहे। अब प्रश्न आता है कि who the hell is watching this type of crap जो ये बनाता है शाहरुख खान या इसके जैसे लोग हैं, कौन लोग देखते हैं? तो आप पाएंगे कि ये वही मूर्ख हैं, मूर्खों की मंडली है जो अपने आप को एसआरकियंस या इस तरह के अलंकरणों से नवाजते हैं और जिनके जीवन की केवल एकमात्र उपलब्धि है। आप कौन? हम शाहरुख खान के फ़ैन हैं और हम तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने वाले। जीवन में और कुछ नहीं किया इन्होंने जीवन में, हाँ और कुछ किया है, ट्विटर पे माँ बहन की गालियाँ देते हैं ये दूसरे लोगों को जाकर जो इनकी फिल्मों के बारे में नकारात्मक लिख रहे हैं या बॉयकॉट कर रहे हैं, उसको गाली दे रहे हैं कि शाहरुख तेरा बाप है फलाना ढिमका इस तरह की। तो ये इनकी पहचान है। तो ऐसे लोग इन फिल्मों को देखते हैं। हम जानते हैं कि जिस तरह की ब्रेन वॉशिंग हुई है, ये जो अमन की आशा वाला गैंग है जो हर बार एक ऐसे नैरेटिव को स्थापित करने की चेष्टा करता है जिसके दिन लद गए, जिनके दिन घिस गए हैं कि भाई पाकिस्तान किसी भी सूरत में भारत की मदद कर ही नहीं सकता, और उसमें भी तुम आईएसआई की बात कर रहे हो जिनका हाथ एक्टिव जेनोसाइड्स में, एथनिक क्लेंजिंग में, ये सब में रहा है, जो यूपीए के सरकार के टाइम में मतलब बॉम्बिंग्स कर रहा था हर शहर में, कहीं मुंबई में बम फूट रहा है, कहीं जो है दिल्ली में बम फूट रहा है, हर जगह पे बॉम्बिंग्स हो रहे हैं, हर जगह पे आतंकवाद फैल रहा है। तो इन लोगों को आप सोचिए जरा सा कि आईएसआई सपोर्ट कर देगा तुम्हें, मतलब भारतीय सेना को, और वो तो चाहेगा कि बर्बाद हो जाए। जैसे कि अभी हम सोचते हैं कि पाकिस्तान बर्बाद हो जाए, आटे के लिए तरस जाए, इंडस वाटर ट्रीटी में अब भारत जो बोल रहा है कि हम इसको रीलुक करेंगे, उसका पानी रोक दें, मतलब हम तो चाहते हैं कि वो इस तरह से बिजली ना हो उनके पास। ये लोग जो बोल रहे थे कि हम घास खाएंगे, टम बने, जाओ घास खाओ। तो जब हमारा आम आदमी का सेंटिमेंट इस तरह का है, आपको लगता है कि वैसे सैनिक, वैसे रेजिमेंट्स जिनके अपने बलिदान हुए, वीर गति को प्राप्त हुए हैं, वो आपको लगता है कि उसको जो है और उधर से आए आए वाले जो अपने लाश तक जो है लेकर नहीं गए थे, वो लोग जो है मतलब भारत वालों की मदद करेंगे। कोई है ऐसा उदाहरण, कोई ऐसा प्रमाण है? नहीं है। तो इस तरह की मूर्खताओं को जो लोग वास्तविकता के निकट समझते हैं, वही लोग ऐसी फिल्मों को देखते हैं। अंतिम प्रश्न यह है कि क्या वाकई बॉलीवुड जो है सॉफ्ट पावर है इंडिया का? मुझे लगता है कि ये कम्युनिस्टों की बुलशिटरी है और कुछ नहीं है कि बॉलीवुड सॉफ्ट पावर है। बॉलीवुड को आप जब हॉलीवुड वाले या वेस्ट वाले जब बात करते हैं तो दे डिसमिस इट. उनको लगता है कि ये बहुत ही फ्रिवलस और सतही तरह का एंटरटेनमेंट का इंडस्ट्री है। और आप देखेंगे बस song and dance, song and dance, वो भी पेड़ के चारों तरफ नाच रहे हैं, इससे अधिक सीरियसनेस से वो नहीं लेते हैं। हाँ, दो चार पांच हमारे स्टालवर्ट्स रहे हैं, हमारे बहुत बड़े निर्देशक रहे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन बॉलीवुड ओवरऑल वेस्ट वालों के लिए कुछ भी नहीं है, वो विष्ठा है। और वाकई देखा जाए कि आप 900 फिल्में एक साल में बना रहे हैं, उसमें 10 फिल्म भी औसत से बेहतर नहीं बना पा रहे हैं, तो वास्तव में आप विष्ठा हैं। ये सब जो ये सॉफ्ट पावर और फलाना ढिमका का आया है, सॉफ्ट पावर है तो शाहरुख को नंगा क्यों करवा लेते हैं यूएस के एयरपोर्ट पे? शाहरुख कई बार रोता भी है इस बात के लिए। ये कोई सॉफ्ट पावर नहीं है, ये कम्युनिस्टों की बुलशिटरी है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है बॉलीवुड। अगर होता तो हम उसका इफेक्ट देखते, इफेक्ट हम देखते कि हमारे स्टाइल ऑफ फिल्म मेकिंग को कहीं अप्रिशिएट किया जाता, उसको कॉपी करते, उसके लोगों को बुलाते कहीं पे कि भाई ये फलाना फिल्म मेकिंग स्कूल है, यहाँ पे आप बताइए कि आपकी तरह का या Indian style of film making क्या है। कितने बार हमने देखा है, हम हमेशा वेस्ट से वैलिडेशन मांगते रहते हैं कि भाई नाटू नाटू को जो है गोल्डन ग्लोब मिल गया और ऑस्कर में नॉमिनेट हो गया। ये क्या कोई सेलिब्रेट करने वाली बात है? 1.4 बिलियन में से उसमें से उसने कौन सा क्या उठाया है? तुमको वो उसी तरह से अवार्ड भी दे रहा है तो एक तरह से मॉक कर रहा है कि तुम बस यही ये नाचने गाने वाले ही हो, इसके इतर तुम कुछ भी नहीं हो, इसलिए आपको कोई भी सीरियसली नहीं लेता है। आप देखें कि जब से ये बॉलीवुड में अभ्युदय होता है, एक तरह से बॉलीवुड जब प्रॉस्पर करने लगता है और भारत स्वतंत्र होता है, उसके बाद एक आता है प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन।
ये वामपंथियों का था और ये उसी तरह के सब्जेक्ट चुनते थे जो आज तक ये चुनते हैं। भले ये नक्सली बन गए, अब गोली मार रहे हैं, लेकिन जब ये फिल्म मेकिंग में आते हैं तो इनका एजेंडा भी वही उसी तरह का रहता है कि पूरे के पूरे समाज को इस दुर्गति में दिखाओ, इतनी दुर्दशा में दिखाओ कि जहां आर्ट्स को, कला को एक आशा देनी होती है समाज को, ये निराशा के एकदम से गर्त में ढकेल देते थे कि भाई भारत तो ऐसा ही है। उसके बाद आता है इंडियन न्यू वेव सत्तर के दशक में। उस समय आप देखिए कि किन किन थीम्स पे फिल्में बनी हैं। लगता ही नहीं है कि हम एक देश के तौर पर, राष्ट्र के तौर पर हमारी कोई एस्पिरेशंस हैं, हम कहीं पहुंचना चाहते हैं। नहीं, हमेशा वही स्लम डॉग मिलियनेयर वाला इनका फंडा रहता है कि भारत में वही दिखाओ, झुर्रियां हैं, भीख मांग रहे हैं लोग, केओस है, इसी तरह की चीज़। या फिर सलीम जावेद की नौटंकी आएगी जिसमें आपको कास्ट के फॉल्ट लाइंस को एक्सप्लॉइट करने की चेष्टा करते हुए लोग दिखेंगे। ब्राह्मण हमेशा धूर्त, व्यभिचारी। आप सोचिए, और ये मैंने पहले वीडियो में बोला हूं, लेकिन बार-बार बोलना आवश्यक है कि इनका क्या एजेंडा होता है। आप सोचिए कि धूर्त साधु ये क्यों आपके मन में आता है, हवस का पुजारी, ऐसे शब्द क्यों आते हैं, ये कहां से रीइंफोर्स किए गए नैरेटिव्स? हम हमेशा ब्राह्मण को देखते हैं, हमारे मन में उसके प्रति ऐसी छवि बना दी गई, ये ठगता है, कहां से आता है? वैश्य लोग जो वेल्थ क्रिएटर्स हैं, जो जॉब देते हैं, रोजगार देते हैं, उनके प्रति हेटरेड क्यों है कि आज अडानी का स्टॉक नीचे जा रहा है और हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। अंबानी लाखों लोगों को रोजगार दे रहा है या उनके लाइफ्स को इंपैक्ट करता है, और हम जो है एक राष्ट्र के तौर पे, हमसे तात्पर्य है कि एक बहुत बड़ा सेक्शन है, उसको सेलिब्रेट करता है, उसको पुल डाउन करने की चेष्टा करता है। ये कहां से आता है? यह आता है उसी से कि वैश्य जो है बनिया सूदखोर है, बनिया चोर होता है। ये सारे नैरेटिव सलीम जावेद ने और उनके जो भी पहले कोई प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन वाले थे, इन लोगों ने इन नैरेटिव्स को आपके मन में डाला है। ये आपको दिखाएंगे कि शूद्र को पांच हजार साल से जो घसीटा जा रहा था घोड़े में, उसका कोई लिखित प्रमाण नहीं है, कोई लिखित प्रमाण कहीं नहीं है, किसी भी पुराण में, वेद में, महाभारत में कहीं पे भी आपको दिखा कि कोई शूद्र है और उसके साथ जो इस तरह का आचरण किया जा रहा है, कहीं नहीं लिखा हुआ दिखता है, क्योंकि ऐसा है नहीं। ये सारे नैरेटिव्स जो है ये मुगलों के बाद और अंग्रेजों के बाद प्रतिपादित हुए हैं। ढोल गवार शूद्र पशु नारी वाला चल रहा है, वो क्षुद्र पशु पशुमारी है कि क्षुद्र लोग जो पशुओं को मारते हैं, गीता प्रेस गोरखपुर वाले गलत छाप रहे हैं। तो ये सारी चीजें, ये कौन इस तरह के नैरेटिव को पुश कर रहा है? उत्तरकांड कौन लिख रहा है वाल्मीकि रामायण में कि सीता का परित्याग हो गया, जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ था।
ऐसे बड़े बड़े विद्वान हैं जिन्होंने बार बार बताया, वो सब आपको नहीं बताया जाएगा। ये फिल्मों के जरिए ये जो है इस तरह के नैरेटिव स्थापित किए जाते हैं। इसीलिए हम बॉलीवुड को अपने प्रेजेंट फॉर्म में प्रॉस्पर करने नहीं दे सकते। सीधा सा प्रश्न है। बात यह नहीं है कि उसके साथ लोगों की रोजी रोटी जुड़ी हुई है। रोजी रोटी तो फिर नाविकों की भी होती है। पुल बन जाता है तो फिर क्या हम मतलब पुल ना बनने दें, सड़क ना बनने दें कि उस पर जो है कारें चले, बसें चले, रेल की पटरियां ना बिछने दें। हम बोले कि नहीं बैलगाड़ी पे सामान ढोएंगे, बैलगाड़ी वाले कहाँ जाएंगे? समाज बढ़ता है। बॉलीवुड एक ट्यूमर की तरह है जिसको काट करके हटाने का समय आ गया है। जब तक ये लोग रिवाइव नहीं करेंगे, अपने कंटेंट को ठीक से नहीं लिखेंगे, राइटर्स को पैसे नहीं देंगे ताकि मौलिकता आए, हमारे समाज के बीच की कहानियाँ आए, तब तक इनका इसी तरह से विरोध होता रहेगा और विरोध होता रहना चाहिए। जो भी कोई भी बोले कि नहीं बॉयकॉट का कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं पड़ता तो नहीं पड़ता, तुम काहे चिल्ला रहे हो नंगे होकर के? नहीं पड़ता तो चिल करो भाई। फर्क पड़ता है, इसीलिए तुम्हें आना पड़ता है, तुम्हें समूह में आना पड़ता है, भेड़ियों की तरह आना पड़ता है, तुम्हें हायनाज की तरह आना पड़ता है, और तुम वही मरी हुई लाश जो एक बॉलीवुड बनी हो उसको किसी तरह से सीपीआर दे के रिवाइव करने की चेष्टा करते जा रहे हो, जो कि मुझे नहीं लगता कि निकट भविष्य में संभव है। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताएं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। हमारी जिस भी तरह से सहायता कर सकते हैं आप अवश्य करें।